आज हम लोग नंबल सिस्टम का लेक्चर 3 पढ़ने जा रहे हैं तो लेट्स पिकिन दे टॉपिक आज हम लोग कुछ ऐसे फॉर्मुलाज पढ़ेंगे जिससे हम लोग किसी एक्स्प्रेशन को सॉल्व कर सकते हूँ सबसे पहला फॉर्मुला है अंडर रूट अबी अंडर रूट अबी को हम लोग तोड़ गया से सकते हैं इसको हम लोग लिख सकते हैं अंडर रूट अ इंटू अंडर रूट बी मतलब कि इस अबी के दो टुकड़े हम लोग कर सकते हैं अंडर रूट A एक टुकड़ा हो गया और एक टुकड़ा हो गया अंडर रूट B इसको हम लोग तो अंडर रूट A भी को हम लोग इस तरीके से present कर सकते हैं कभी-कभी बीच में multiplication का sign आप लोगों को देखने के लिए नहीं मिलेगा तो आप लोगों को कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिलेगा अंडर रूट A अंडर रूट B तो आप लोगों को ये समझना होगा अपने मन से कि ये इन दोनों नंबर्स के बीच में multiplication का sign present है ओके तो हम लोग एक example देखते हैं इसका example है अंडर रूट 6 अब आप कहेंगे सर ये A B लिखा हुआ है आपने केवल 6 लिखा है केवल एक ही value लिखी है ऐसा क्यों तो देखिए अभी मैं आपको बताता हूँ अंडर रूट 6 अब थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात है students कि अंडर रूट 6 अंडर रूट 6 किस-किस नंबर से मिलके बना है 2 और 3 हम लोग जानते हैं कि अंडर रूट 6 मतलब होता है 2 इंटू 3 इस 6 को मैंने 2 टुकड़ों में तोड़ दिया अब देखिए 2 क्या हो गया मेरा A 3 क्या हो गया मेरा B तो अब मैं इसको इस फॉर्म में प्रिजेंट कर सकता हूँ देखिए अंडर रूट 2 इंटू अंडर रूट 3 I hope आप लोगों को ये चीज़ समझ में आई होगी Next formula is अंडर रूट A उपान B अंडर रूट A उपान B को हम लोग किस तरीके से लग सकते है numerator में अंडर रूट A उपान denominator में अंडर रूट B for example अंडर रूट 3 उपान 2 लिखा हुआ है तो 3 क्या होगा मेरे लिए A 2 क्या होगा मेरे लिए B अब इस पूरे को मुझे इस फॉर्म में तोड़ना है तो मैं कैसे तोड़ूँगा अंडर रूट 3 उपान अंडर रूट 2 ओके स्टुएंट्स आप सभी को यहां तक समझ में आया होगा और ये चीज समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है for the number system क्योंकि आगे चलके आप लोग कि जब 10th क्लास में आएंगे 11, 12 में आएंगे तो ये चीज़ें बहुत काम आएंगे आप लोगों को इसलिए जो भी डाउट्स हों वो यहीं के यहीं आप लोग क्लियर करते हुए चलिएगा ओके तो दा नेक्स वान इस थर्ड वान इस bracket bracket के अंदर है under root A plus under root B and दूसरे bracket के अंदर है under root A minus under root B और ये दोनों multiply होने हैं तो जब हम इन दोनों को multiply आपस में करेंगे तो answer मुझे मिलेगा A minus B ये formula है इस formula को अभी करना कैसे है वो मैं आप लोगों को example के through बता दूँँगा ओके और सबसे पहली बात आप लोगों ने एट्थ क्लास में आये थे हैं कि एक फॉर्मूला पढ़ा होगा कि A प्लस B A माइनस B इस इक्वल टू होता है A स्कॉर माइनस B स्कॉर तो ये जो दोनों फॉर्मूले हैं वो इसी फॉर्मूले पे बेज़्ड हैं तो इसलिए घबराने की कोई बात नहीं है देख सकते हैं आप लोग कि A प्लस B A माइनस B तो फॉर्मूला क्या लिखा हुआ है A स्कॉर माइनस B स्कॉर अब देखिए अगर मैं अंडर रूट A को अंडर रूट A को दो बार मल्टिप्लाय करता हूँ तो उसमेंसे अंडर रूट गायब हो जाएगा सिम्पल मुझे क्या मिलेगा A माइनस B सिम्पली मुझे A मिलेगा ऐसे ही अंडर रूट B को अंडर रूट B के साथ जब मैं मल्टिप्लिकेशन करूँगा तो मुझे सिम्पल B मिलेगा इसी वज़े से यह formula बनी है यह हुआ कैसे है मैं adjust अभी आपको बताऊंगा इससे पहले एक next formula और है मतलब formula बिलकुछ same to same है बस थोड़ा सा अंतर है इसमें चुकि अंडर root दोनों तरफ था A में भी अंडर root था अंडर root B में भी था बट इस वाले formula में A पर अंडर root नहीं है simply B पर अंडर root है formula same to same यही वाला चल रहा है A square minus B square वाला तो देखिए A plus under root B A minus under root B तो A का square हुआ minus B का square तो जब मैंने minus B मतलब under root B का square करा तो मुझे simply B मिला तो मेरे जो answer हुआ वो हुआ A square minus B अब इसको करना कैसे है वो मैं आप लोगों को अभी बताता हूँ मान के चलिए मुझे के example given है 1 plus under root 3 और bracket के अंदर 1 minus under root 3 मतलब की A plus under root B A minus under root B मुझे given है तो हमने देखा था पीछे के formula क्या था A square minus B मैं चाहूँ तो आप लोगों को simple form में भी बता सकता हूँ बट इसको मैं थोड़ा से elaborate करके बताऊँगा ताकि आप लोगों के दिमाग में अच्छे से जा सके ये बात देखिए ये जो first है मुझे तो सीडी सीडी सी बात है ये पूरा term इस पूरे term के साथ multiply करना है अब वो कैसे करना है वो देखिए ये जो first number है इसको हम लिखेंगे उसके बाद इस first number का multiplication इस पूरे term में होगा one minus under root 3 फिर ये जो plus under root 3 बचा हुआ है इसको लिखेंगे और इस term का multiplication इस पूरे term में कर देखिए ओके तो अब आप देखेंगे कि one का multiplication one में किया तो क्या है one one का multiplication minus 3 में किया ये minus under root 3 में किया तो क्या है minus under root 3 क्योंकि किसी भी number का multiplication one के साथ करें तो same to same वो ही number हमें मिलता है अब देखिए यहाँ पर plus का sign है तो मैंने plus का sign लगाया under root 3 का multiplication one के साथ हुआ तो क्या मिला मुझे under root 3 ओके आगे देखिए ये प्लस का साइन है यहाँ पर माइनस का साइन है तो हम लोग जानते हैं कि प्लस इंटू माइनस क्या होता है माइनस इसलिए यहाँ पर माइनस का साइन आया under root 3 का multiplication जब मैंने under root 3 में किया तो मुझे क्या मिला under root 3 का square क्योंकि under root 3 जो है दो बार multiply हो रहा है न इसी लिए under root 3 का square मैंने लिख दिया है ऊसे अब देखें 1 minus under root 3 plus under root 3 minus under root 3 का जब भी भी square होगा तो आंसर मुझे केवल 3 ही मिलेगा, क्योंकि इसमें क्या होता है, 2 और अंडर रूट कैंसल आउट हो जाते हैं, यह चीज मैंने आगे एक फॉर्मुले में बताई है, तो आप लोग उस फॉर्मुले को चेक आउट करेंगे, तो आप लोग वो समझ में आईगी वो चीज, तो यहां पर माइनस का अंडर रूट 3 है, यहां पर प्लस का अंडर रूट 3 है, तो यह दोनों आपस में cancels out हो गए, ओकि तो अब मेरे पास क्या बचा, 1 माइनस 3, 1 माइनस 3, यह देखी, यह प्लस है, यह माइनस है, तो 3 मेंसे 1 गया, कितना बचा, 2 लेकिन, इन दोनों numbers में से जो बड़ा number है वो है 3 और 3 पर जो sign है वो किसका है negative का इसी लिए जो answer आएगा वो आएगा negative में Okay students I hope आप सभी को यहां तक clear हो चुका होगा Now coming on to the next formula that is fourth one under root A multiply by under root A अगर किसी एक ही number का दो बार multiplication होता है और वो जो number है वो under root में होना चाहिए तो जो answer आएगा वो simple वो ही number होगा जो answer आएगा वो वही number होगा ऐसा क्यों होता है वो आप लोग 10th class में पढ़ेंगे 10th, 11th, 12th में आप लोगो समझाया जाएगा तो होता क्या है आप लोग बस इतना अभी के लिए भेराल आप लोग इतना समझ लीजिए कि मान के चलिए under root 3 लिखा हुआ है अगर under root 3 का multiplication under root 3 के साथ करा जाएगा तो answer हमेशा 3 ही मिलेगा इसको 9 मत कर देना गलती से भी कि पता जाले है आप लोग क्या कर दे है कि 3 का multiply 3 में किया तो 9 आ गया और under root चड़ा दिया ऐसा नहीं है under root से under root हो जाता है cancel और ये जो 3 है दो बार लिखा हुआ है इसको हम लोग केवल एक ही बार लिखेंगे अंडर root 5 का multiplication अंडर root 5 में होगा तो answer मुझे 5 ही मिलेगा ओके students I hope यहां तक समझ में आया होगा next one is next formula is bracket open under root A plus under root B another bracket open under root C plus under root D अब इसको हम लोग कैसे करेंगे देखिए इस under root A का multiplication इस पूरे के साथ होगा जोकि मैंने पीछे एक example में आप लोग को सिखा है देखिए under root A का multiplication इस पूरे term में किया गया है फिर इस plus under root B का जो बचा हुआ plus under root B था उसको लिखा उसके बाद इस B का multiplication इस पूरे term में होगा है तो देखिए under root A का multiplication जो अब under root C के साथ किया तो under root क्या मिला मुझे A, C under root 3 under root 2 इसको माल लो अगर इसको अगर हम लोग माने क्या under root A को मैंने under root 3 माल लिया और under root C को मैंने under root 2 माल लिया तो देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा under root 3 to the 6 under root 6 हो जाएगा यहाँ पर under root A का multiplication under root D में किया under root AD मिला plus का sign लगा हुआ था इसलिए यहाँ पर plus का sign है plus plus लगाया under root B का multiplication under root C में करा तो मुझे under root BC मिलेगा plus का यहाँ पर sign है प्लस का यहां पर सायन है तो प्लस इंटू प्लस प्लस ही होता है तो अंडरूट बी का मल्टिप्लिकेशन अंडरूट बी में किया तो क्या मिला मुझे अंडरूट बी डी I hope आप सबी को यहां तक समझ में आया होगा इसी का चुकि आप लोगों की बुक्स में यह वाला फॉर्म नहीं दिया हुआ था बट मैंने इस फॉर्म को अपना एक बना के एक और फॉर्मुला बना के आप लोगों को प्रेजेंट कर रहा हूँ देखिए अगर आप लोगों को गिवेन हो A प्लस अंडरूट बी C प्लस अंडरूट D तो देखिए इस A का मल्टिप्लिकेशन इस पूरे के पूरे टर्म में हम लोग करेंगे और प्लस अंडरूट B का मल्टिप्लिकेशन इस पूरे टर्म में करेंगे जो कि हम लोग उपर अभी कर रहे थे तो A का मल्टिप्लिकेशन जब हमने C में करा तो मुझे मिला A, C A का मल्टिप्लिकेशन अंडर रूट D में करा तो मुझे मिलेगा A अंडर रूट D प्लस B प्लस अंडर रूट B का मल्टिप्लिकेशन C में करा तो मुझे क्या मिलेगा प्लस C अंडर रूट B प्लस अंडर रूट B का प्लस अंडर रूट D में जब मल्टिप्लिकेशन करेंगे तो मुझे मिलेगा आंसर प्लस अंडर रूट BD अब इसको करना कैसे है वो मैं आप लोगों को example के थूरू समझा रहा हूँ तो इसको proper और तरीके से आप लोग देखें ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आएगा ये चीज़ देखें एक example हमारे पास दिया हुआ है 5 प्लस अंडर रूट 7 और 2 प्लस अंडर रूट 5 दोनों ही अलग-अलग ब्रैकेट में दिये हुए हैं ठीक है तो देखिए हम लोग सबसे पहले क्या करेंगी इस 5 क्मुल्टिप्लिकेशन इस पूरे पूरे टर्म में करना है मुझे तो वो मैं करता हूँ 5 क्मुल्टिप्लिकेशन इस पूरे टर्म मैं करता हूँ अब क्या बचा इस तरफ प्लस का अंडर रूट 7 तो प्लस का अंडर रूट 7 मैंने same to same लिख दिया bracket open किया ये वाली values put करी क्योंकि ऐसा ही हम लोगों को करना पड़ता है according to the formula देख सकते हैं उपर तो देखिए 5 का multiplication 2 में हुआ 5 2s are 10 यहां पर प्लस का sign दिया हुआ है इसलिए मैंने यहां पर प्लस का sign लगाया 5 का multiplication अंडर रूट 5 में होगा तो कैसे लिखूंगा 5 अंडर रूट 5 यहां पर प्लस का sign दिया हुआ है इसलिए प्लस का sign लगाया अंडर रूट 7 का multiplication 2 में करेंगे तो मुझे क्या मिलेगा 2 अंडर रूट 7 यहां पे भी प्लस का साय नहीं यहां पे भी प्लस का साय नहीं तो प्लस इंडू प्लस क्या हो जाता है प्लस अंडर रूट 7 का मिल्टिप्लिकेशन अंडर रूट 5 में करेंगे तो मुझे क्या मिलेगा अंडरूट सेवन फाइव जा थर्डी फाइव ओके तो ये मेरा क्या हो गया आप हमारे लिए ये जो पूरा मेरा निकला है वो है मेरा आंसर I hope आप सभी को यहां तक समझ में आया होगा नहीं आया है अगर आप लोगों को समझ में कि मुझे बता सकते हैं ताकि मैं दोबारा से इस चीज़ को आप लोगों को एक्स्प्लेन कर सकूँ नेक्स्ट फॉर्मूला इज ब्रैकेट के अंदर अंडर रूट A प्लस अंडर रूट B का होल स्कॉयर तो इसका जो आंसर होता है वो क्या होता है A प्लस 2 अंडर रूट A B प्लस B ऐसा हुआ क्यों है वो मैं आप सभी को एक्जाम्पल के थूँ एक्स्प्लेन कर रहा हूँ देखिए एक्जाम्पल हम लोगों को गिवेन है अंडर रूट 3 प्लस अंडर रूट 7 का होल स्कॉयर तो देखिए अगर मैं इस पूरे को तोड़ू तो किस तरीके से तूटे गाई है देखिए अंडर रूट 3 प्लस अंडर रूट 7 इसको हम लोग नीचे की तरफ लिख देते हैं इसको हम लोग इन दोनो नंबर्स को हम लोग दो बार लिख सकते हैं क्योंकि स्कॉयर है और स्कॉयर का हम लोग जानते हैं कि 5 का अगर स्कॉयर है तो हम लोग 5 को दो बार लिख सकते हैं फाइव इंटू फाइव तो वही चीज मैंने यहाँ पर भी करिए अंडरूट थ्री प्लस सेवन और प्लस multiplied by अंडरूट थ्री प्लस सेवन इस टर्म को दो बार मैंने तोड़ दिया अब देखिए similar way जो हम लोग पहले करते चले आ रहे थे इस वाले अंडरूट थ्री का multiplication इस पूरे टर्म में होगा प्लस अंडरूट सेवन का multiplication भी इस पूरे के पूरे टर्म में होगा ओके तो अब देखिए अंडरूट थ्री का multiplication अंडरूट थ्री में हुआ तो हम लोग पीछे भी इभी पढ़ चुके हैं कि similar numbers के अगर अंडरूट है तो उनका answer केवल वही same number आता है देखिए अंडरूट थ्री का multiplication अंडरूट थ्री में हुआ तो answer आया क्या 3 प्लस का sign लगा हुआ है अंडरूट थ्री का multiplication अंडरूट सेवन में करा तो answer मिला मुझे 7, 3 is a 21 प्लस अंडरूट 7 का multiplication अंडरूट 3 में करा तो मुझे यहाँ पर भी क्या मिला अंडरूट 21 प्लस का multiplication किया है मैंने प्लस के साथ तो प्लस इंटू प्लस प्लस होता है अंडरूट 7 यहाँ पर है अंडरूट 7 यहाँ पर है अंडर रूट 7 का मल्टिप्लिकेशन अंडर रूट 7 में होगा तो आंसर क्या मिलेगा मुझे 7 यह हम लोग पीछे पड़ चुके हैं तो देखिए यह 7 यह 3 तो 7 3 10 प्लस अंडर रूट 21 अंडर रूट 21 तो देखिए एक बार यह अंडर रूट 21 है और एक बार यह अंडर रूट 21 है तो इसके आगे भी 1 लगा हुआ है इसके आगे भी 1 लगा हुआ है तो 1 प्लस 1 2 और सेम टू सेम अंडर रूट 21 यह 1 और 1 का एडिशन कैसे हो रहा है क्योंकि देखिए under root 21 के बाहर 1 ही होगा क्योंकि देखिए 1 का multiplication अगर under root 21 में करेंगे तो मुझे same to same वही नमबर मिलेगा है न तो इसलिए अगर किसी भी under root के बाहर हमें कोई number नहीं देख रहा है तो वो समझ जाएगा 1 ही होता है ओके students देखिए कि under root 21 का addition जब मैं under root 21 के साथ करूँगा तो मुझे 2 root 1 2 under root 21 ही मिलेगा यहाँ पर addition और subtraction की बात हो रही है ध्यान लगिएगा addition में हम लोग under root वाली values को add करते हैं under root के जो भार जो values होती हैं उन्हें हम आपस में add कर देते हैं under root के बाहर कैसे under root 21 के बाहर कौनसी value है 1 इस वाले under root 21 के बाहर कौनसी value है 1 तो जो 1 1 वाली जो values हैं केवल हम उन्हें ही add करेंगे under root वाली values को add नहीं करेंगे तो इस बात पर आप लोग थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा यह basic theories होती है कोई भी समझाता नहीं है कभी-कभी students को समझ में भी नहीं आती है यह बात है तो इस बात पर बहुत ज़ादा गौर करना आप लोग के जो under root 21 के बाहर जो values हमें दिखाई नहीं दे रही है वो ही values आपस में add होंगी ओके जो under root के अंदर वाली जो values है वो add नहीं होंगी I hope आप सभी को यहां तक समझ में आया होगा तो this is my answer Now, coming on to the seventh one formula दिया हुआ है मुझे यह हम लोग का formula given है n under root a is equal to b तो इसको हम लोग के इस form में लग सकते है b की power n बराबर a ऐसा कैसे है वो देखिए आप लोग देखिए आप लोग को एक value दी होगी मान के चलिए 8 उसके उपर under root लागा है यह जो 3 है यह जो n वाली जो value होती है वो बहुत छोटे में दी हुई रहती है यह बहुत ही छोटे number में हम लोग को present होती है तो इसका मतलब होता है 8 देखिए अगर simply under root होता तो under root का मतलब होता है half लेकिन अगर under root के बगल में यह 3, 5, 4 लेखे हो तो इसको हम लोग क्या लेखते है 8 की power 1 upon 3 अगर under root होता केवल 3 नहीं होता तो यहाँ पर क्या लिखते हैं हम लोग 8 की power half ओके I hope आप लोगों को यहाँ तक समझ में आया होगा तो देखिए 8 की power क्या हो गई 1 upon 3 अब देखिए 8 किसका cube होता है क्योंकि मुझे इस 3 को cut करना है नीचे वाले जो denominator वाला जो 3 है मुझे इसको cut करना है ओके तो 8 किसका cube होता है 2 की power cube का 2 का cube 8 ही होता है तो मैंने 2 का cube बना दिया इसको भार लिखा हुए था 1 upon 3 1 upon 3 लिखा मैंने 3 से यह 3 हो गया cancel out तो मुझे जो answer मिला वो क्या मिला 2 तो मेरी जो A की जो मेरी B की जो value थी वो आ गई मुझे I hope आप सभी को यहां तक समझ में आया होगा नहीं आये students अगर आपको तो आप मेरे टेलिग्राम लिंक पर जा करके मुझसे वहाँ पर अपने doubts क्लियर कर सकते हैं बट कोशिश करिएगा एक बार अगर आप लोगो को समझ में नहीं आता है तो इसको repeat करके एक बार वीडियो को pause करके repeat करके इसको चला करके देखिए एक दो बार जब आप लोग repeat करके देखेंगी तो यहाँ पर चीज़ें आपको थोड़ी थोड़ी clear होने लगेंगी देखिए next one is 243 under root में और यह 5 तो हम लोग इसको देखिए कैसे लिखेंगे मैं इसको नीचे ही लिख देता हूँ देखिए 243 की power 1 upon 5 क्योंकि मैंने अभी आल आपको बता है कि मैं इस तरीके से ही लिखूँगा इसको तो देखिए 243 1 upon 5 हम लोग लिख देंगे ठीक है क्योंकि यह under root जो है 5 की power में चल रहा है इसलिए मैंने 1 upon 5 में लिखा है इसको अब देखिए 243 जो है ऐसा कौन सा number लें जिसकी power अगर 5 हो जाए तो 243 आ जाए तो देखिए 3 की power अगर हम लोग 5 करते है 3 का अगर मैं 5 बार multiplication करता हूँ तो मुझे 243 मिल जाएगा इसलिए मैंने 3 की power यहां पर 5 लिखी बहार 1 upon 5 तो 5 से 5 हो गया cancel out तो answer जो मुझे मिला वो क्या मिला 3 I hope आप सभी को यहां तक at least समझ में आया होगा Now coming on to the last one Rationalize the denominator अब हम लोगों को rationalize करना है rationalize का मतलब हम लोग already जानते हैं students irrational numbers कौन से होते थे यह under root 3 वाले irrational numbers होते थे न तो अगर आपको question में दिया हो के rationalize the denominator मतलब की हमें नीचे वाले को rational form में convert करना है जो denominator है हमें उसे rational form में convert करना है अब यह convert कैसे होगा वो आप सभी को मैं इस example के तुरू बताता हूँ देखिए example दिया हुआ है 1 on 2 plus under root 3 तो कभी भी अगर हमें denominator को rationalize करना होगा तो कैसे rationalize करेंगे देखिए यह जो denominator है ना 2 plus under root 3 इसका just opposite का multiplication हम लोग numerator में और denominator में करेंगे कैसे करेंगे देखिए sign convert करके हम लोग क्या करेंगे numerator और denominator में multiply कर देखिए 2 plus under root 3 था ना तो अब मुझे इस 2 plus under root 3 में जो है sign को change करना है इस plus के sign को minus में convert करना है तो देखिए इसको मैं लिखूँँगा 2 minus under root 3 2 minus under root 3 का multiplication numerator में भी करूँगा और 2 minus under root 3 का multiplication denominator में भी करूँगा ऐसा क्यों करा है उसको वो चीज़ आप लोगों को अभी मालूम पढ़ जाएगी नीचे तो देखिए numerator का multiplication numerator के साथ करा तो मुझे same to same वही value मिली 2 minus under root 3 क्योंकि किसी भी value का multiplication 1 के साथ करो तो वही value मिलती है मुझे तो उपर तो कोई doubt ही नहीं होना चाहिए अब नीचे देखिए नीचे क्या हो रहा है ये a plus b और ये a minus b के form में convert हो चुका है हो चुका है के नहीं हो चुका है students हो चुका है तो देखिए ये हुआ a ये हुआ plus ये b तो a plus b a minus b हम लोग जानते हैं के a plus b और a minus b का formula क्या होता है a square minus b square तो हम लोग नीचे लिख सकते है के 2 का square minus b का square होता है तो b था में रहिए b का square कर दिया मैंने simply formula में adjust करा है मैंने और rationalize जब हम करते हैं तो ये a नीचे वाला जो denominator है वो a square minus b square के form में ही convert हो जाता है इसी वज़े से हम लोग को rationalize करने की ज़रूरत होती है तो कभी भी अगर आपको ऐसे questions देखने को मिले हैं तो सबसे पहले इन्हें rationalize कर लो ताकि नीचे जो denominator है वो हमें simplest form में मिल जाए और simplest form कैसे होती है a square minus b square की form simplest form होती है जब आप और ज़्यादा questions करेंगे तो आप लोगों को ये बात समझ में आने लगेगी देखिए उपर लिखाया मैंने 2 minus under root 3 और देखिए नीचे क्या हुआ 2 का square केतना हुआ 4 minus under root 3 का square केतना हुआ under root 3 को मैं दो बार लख सकता हूँ under root 3 into under root 3 तो मुझे क्या value मिलेगी symbol 3 तो मेरा जो answer बनेगा वो क्या बनेगा 2 minus under root 3 upon 4 minus 3 1 तो 1 से किसी भी value को divide करेंगे तो answer मुझे same to same वही मिल जाएगा I hope अब आप सभी को यहां तक समझ में आया होगा अगर आप लोगों को यहां तक समझ में आया है students तो please do subscribe my channel like the video and share with your friends ताकि quarantine के वक्त आप सभी को knowledge मिलती रहे और जो भी doubts and students आप लोग मेरे से telegram link पर मैं telegram का link डाल दूँगा यहां पर इस video में मेरे नीचे comment section में published section में मैं अपना telegram का link डाल दूँगा तो आप लोग वहां पर check out कर सकते हैं और telegram link पर मेरे से जो भी doubts हों आपके वो आप मेरे से पूस सकते हैं आप यू लागे वीडियो थैंक यू